हेलो व्रीवन आज के इस वीडियो से हम बच्चो क्लास टेंथ का जो चप्टर इंबर तीन है ना नए बुक के अकॉर्डिंग जो नए बुक आई है न दोज़ात तेईस चॉबिस में उसकी अकॉर्डिंग वो चप्टर में स्टार्ट कर रहे है चप्टर का नाम क्या है बच कोशिन बोर्ड एक्जाम में पके पके आएंगे ठीक है बहुत ज्यादा इंपॉर्टन कोशिन है यहां पर सारा करेंगे हम डीडियल में बाकी सब कुछ मैंने पढ़ा रखा है लिंक्स मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन पे नए बुक की पीडियोप चाहिए तो कॉमेंट करते ना वो भी आपको मिल जाएगा बच्चो चैप्टर का नाम हमारा है कि दो चर वाले रैखिक समी करण योब तो जो चैप्टर का नाम है उसको डीकोट पहले करते हैं दो का मतलब क्या होता है संग कोई दो संख्या चर का मतलब होता है जैसे एकस, वाई, जैड, टी तो कोई दो चर हों गए ठीक हिर रैकिक का मतलब क्या होता है जिसकी घात ना एक हो किदी नहीव समीकराहण तो आप जानते ही है और युुग्मो का मतलब क्या होता है जोड़ा यह चीज होती है अब इसके व्यापक पत को मैं समझाओ व्यापक रूप क्या होता है इसका एक्जैम्पल भी दूँगा अभी में व्यापक रूप ठीक है इसका व्यापक रूप क्या होता है वो होता है E1X प्लस B1Y प्लस C1 इस इकोल टू 0 बराबर के उस तरफ आपको 0 रखना है ठीक है अगर कुछ होगा भी तो उसे उठाकर इस तरफ लेके आना है और दूसरा क्या होता है E2X प्लस B2Y प्लस C2 बराबर 0 अब देखो यह दो हैं एक दो तो यह क्या है युग में यानि कि जोड़े की रूप में ठीक और यहां पर चर क्या है X और Y यानि कि दो चर है इसी के हमें हल भी करने होंगे आगे चलकर और यहां पर जो A1 है B1 C1 है ठीक है यह जो A1 होता है यह जो B1 होता है यह जो C1 होता है यह होती है वास्तिविक संख्या है कहां से आती ही यह आर आर का मतलब होते हैं वास्तिविक संख्या यह सब क्या होती है वास्ते एक संग्या अच्छा एक अंकिक उधारण देदा हूं ना इतों मैंने आपको व्यापर ग्रूप लिखके दिखाया इसका अंकिक उधारण दू यहां पर मैंने लिख दिया 2x- को जरूर नहीं कि हमेशा प्लस में ही ओं माइनस में भी हो सकता है प्लस अंड़रूट टू यहां लिख दिया मने एकस प्लस साथ वही प्लस पान सो यह समीकण मेरा एक होगे यह समीकण नंबर मेरा दो हो गया ठीके तो ये दो चर वाले रख़िक समय कर यूगम होगे रखक क्यों क्यों कि X और Y की गात कुछ नहीं तो एक-एक है इसलिए से रख़िक का जाता है अगर आपसे कोई बोले भाईया A1 क्या होगा? X का गुरज पहले वाले का 2 B1 क्या होगा? Y का गुरज माइनस के 3 और C1 जिन्नों का भी धहन रखना है Under root 2 अब परी में संख्याँ भी वास्टिविक संख्याँ ही होती है धहान रखना A2 X का गुरज कुछ नहीं है तो 1 B2 तो यह चीज बहुत जरूरी है, अभी हम कुश्ण करेंगे तो इस तरीक से तुलना करेंगे हमें मान निकालना पड़ेगा, तो मैंने आपको दिखा दिया वही कैसे निकालते हैं, आगे हैं समझ में, आगे बढ़ते हैं, नेक्स चीज हमें जो सीखेंगे न इस वीडियो में वो हम सीखेंगे, ग्राफी वीदी से हल, कैसे निकाला जाता है वो सीखेंगे, और इस टॉपिक पर एक कुशिन बोर्ड एक्जाम में आता ही आता है, ग्राफ कीशने को सीदे सीदे चान नंबर या फिर पांच नंबर में, यह प्रशनावली करोगे ना, दो से तीन सवाल, दो नहीं, तीन सवाल जरूर आएंगे बोर्ड एक्जाम में, यह मेरा दावा है, ठीके तो बहुत इंपोर्टन है, प्लीज पूरा-पूरा देखेगा, और उसके बाद यह जो टेबल है, ठीके न, यह जो टेबल आप देख रहे हैं, इतना, यहां से, कॉपी में लिख लि है, यह पहली रेखा है, यह दूसरी रेखा है, ठीके, अगर आपके पास दो समिकन देगा, अब तुलना करके, A1, B2, A1, B1, C1, A2, B2, C1, A2, B2, C2 निकल, अभी कोशन करेंगे हम, और फिर यह आगा, अगर यह आ जाता है, यह कंडिशन आ जाती है, तो उसका ग्राफिय प्रतिश्यत करती है, यह रेखा होगी, क्योंकि एक पॉइंट पर कट करता है, तो केबल इसका एक हल होता है, और जब-जब हल होगा, तब-तब यह क्या होगा संगत, जाहे एक हल हो यह अनेक हल हो, संगत होगा उस उस्तितियमे, अगर तीनों अनुपाद बराबर तो संपाती रेखाएं होती है, संपाती रेखा का मनलब यह रेखा गई, इसे के उपर से दूसरी रेखा भी चली जाएगी, तो इस रेखा के उपर से दूसरी रेखा जारी, अनंत बिंदों को छोते होगी, तो इसके अपरिमीत रूप से अनेक हल होते है, हल है, तो यह भी होगा बच्चों संगत यह भी संगत होता है कि दूसरा क्या एक आगर एवन बट्टा ए डू बीड़त बराबर है परतुशन सी डू बड़त नहीं है तो समांतर रिखाएं होती है बन्तब यह पहले रिखा गई और यह दूसरी रिखा गई सलक के दो किनारे कभी नहीं मिलते हैं सलक के दोग इनारे है ना तो यह रिखा और यह रिखा कभी भी टच नहीं करेगी कभी भी टच नहीं करेगी कोई हल नहीं होगा क्योंकि टच है करी नहीं रहा है तो कोई हल नहीं होगा और जब कोई हल नहीं होता है न तो पच्छों यह क्या होता है असंगत इस टॉपिक पे कुशन और ग्राफ पे कुशन आएगा आएगा मा कसम खाके बोलना हूं आएगा ही आएगा क्यों हर साल आता है जितनी भी साल पेपर है और इस साल तो सिलेबस कम हुआ है तो और आएगा वैसे दो आते ही है अब तो 200% हम कर्फा में कि भाया आएगा ही है और मेरी पढ़ाय ओए बच्चत सारा अनलोय कोई प्रशानी है तो विडियो को दोबारह देखें नहीं है तो आगे बढ़ते हैं आज आते हैं प्रश्णावली तीन दश्णावली मोस्ट इंबॉर्टन प्रश्णावली है ठीक है पहले जो कुश्चन है और बीच में कुछ कुश्चन आएंगे ग्राफ के और यहां पर एक उधारन का कुश्चन भी होगा वो मैं आपको एक्जामें बार बार पूछे भी जाते हैं ठीक है मैं आपसे बड़े भाई के नाते बोलूँगा ठीक है हाला कि प्रश्णावली तीन दश्णावली एक जो पहले हुआ करता था था न वो इन्होंने हटा दिया है बट मैं आपके भले के लिए बोल रहा हूं आपके दोस् कि आप सीख जाओगे क्योंकि यहां पर सिफ दो ही कुशन है ठीक है तो बड़े भाई के नाते में एक दोस्त के नाते में बोल रहा हूं पुराना वीडियो जरूर देखना प्लीज ठीक है आपको फायदा ही करेगा आपका फायदा ही होगा नुकसान नहीं होगा तो कुश यह जो आपका समीकर्ण युग में होता है ना इसको हल करनी की तीन विदी है हल इसकी हल करनी की न तीन विदी है आंकिक रूप से आपको कौन-कौन सी तो मैं अभी को बताता हूं कौन-कौन सी जो पहली विदी है हमारी वो होती है प्रतिस्थापन सब कुछ सिखाऊंगा म आपको प्रतिस्थाबन विदी यह आपकी पहली विदी है दूसरी विदी है आपकी विलोपन विदी ठीक तीसरी विधी है आपकी वज्र गुणन विधी जिस विधी से एक्जाम में बोला जाए आपको उसी विधी से कुशन को सॉल्व करना है अगर मातुबबरी करके दूसरा कोई विधी लगा देते हो तो फिर नंबर आपको नहीं मिलेंगे जीरो जीरो मिलेगा ध्यान रखना जैसे इस कुशन में बोला गया है ग्राफी विधी से हल करो तो उसी विधी से हल करना है ठीक है अगर नहीं बोला जाता है तो फिर आपकी मर्जी आप किसी विधी से हल करो वो आपकी चौईस है ठीक तो आजाते हैं पहले प्रश्ण में जो कि most important है कह रहें कक्षा 10 के 10 विध्यार्थियों ने एक गणित की पहली प्रतियोगिता में भाग लिया है यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार दिखो तो प्रतियोगिता में भाग लिया गए लड़कों और लड़कों की संख्या ग्याद कीजिए वेरी व ट्रास्जेंथ में जो कुल विद्यार्थी है प्रश्ण में दे रखा है कुल विद्यार्थी कितने दे रखें हैं दस और विद्यार्थी है तो दो टैप की विद्यार्थी होते हैं एक तो लड़का और दूसरी लड़की बट आजकर तीशी सेंडर भी आ चुकी है थे अन्व मां उतने ही रेस्पेक्ट दो टीकी देंडर कॉन से भुच्छो ट्रास्जेंडर है न तो उनको भी हुआ है जितने हमें मिलती है थे ट्रास्जेंडर क्योंकि भगवान ने उनको भी बनाया है तो अगर आप कहीं प्यां तो हम माल लेते माना लड़कों की संख्या लड़कों की जो संख्या है वह माल लेते एक्स तथा लड़कियों की संख्या क्या माल लेते हैं कोई दिकत नहीं होगी प्रशन में बोल रखाएं प्रथम शर्था अनुसर प्रथम शर्थ में क्या बोला गया है कि जो कुल विद्ध्यार्थी एं है ना कुल विद्ध्यार्थी कितने हमारे बस जैसे मैं कर रहा हूँना एक्जाम बिल्कुल वैसे ही करना है कुल विद्ध्यार्थी 10 हैं यानि की लडका और लड़कियों को अगर हम जोड़ दें इतने लड़के हैं इतने लड़किया हैं तो कुल कितना होगाका 10 होगा समीकर नमबर एक अब आप कोगे सर्थ को आपने उधर क्यूं रखा है आप तो बोले तो इधर रखना होता है तो ग्राफ के कुशिन को हल करने के लिए आंके के मान को दाई तरफ रखते हैं ठीक है दिमांगो डाल लीजिए फिर आजा ये दुतिय शर्ट अनुसार दुतिय शर्ट में ये बोला गया है कि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार दिखें देखो ये लड़कियाह है लड़कों की संख्या से कितनी दिखें है चार दिखें यह जो लड़किया है लड़कों की संक्या से चार दिखें ठीक है देखो प्लस का एक्स इद्रा के क्या हो जाएगा माइनस का एक्स और वाई तो प्लस का पहले से इधा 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 चार तो यह मेरा समीकर नंबर दो बन गया ठीक है आराम से समझा रहा हूं तक यह पोरा समझ पाए और कर पाए अब देखो यह समीक्रण आपको बहुत आसान देख रहा होगा ठीक है आसान समीक्रण है और ग्राफ के त्वरा हल करना है मैं यह भी बूला गया है तो X की पाव देखो डिगरी कितनी है 1 अगर किसी के डि और काफी रूप होता न वो हमेशे सीधी देखा हुथी है क्या होती है इस सीधी रेखा और एक कम से कम कितने हम बिंदु चाहिए हैं दो बिंदु जब दो सरल यह दो दो विंदू को तुम मिला होगे एक सरल लिखा तुमारी बनेगी तो कई टीचर बोते हैं तीन दो निगालो चारैने न Tech कभी मत निकालना सिर्फ दो विंदू चाहिए होते है तीन लिखके निगालना होते हैं बिंदू सिर्फ दो निखालो और दोनों बिंदू अलग-अलग होने चाहिए यह द्यान रहे हैं तो देखो कैसे निखालेंगे यह नहीं कि तुम बट्टे में ला रहे हो पॉइंट में ला रहे हो तो एक्जैक्ली आंसर आना मुश्किल हो जाता है उस इस्थिती में लगबग में आंसर आते हैं ठीक है तो हमेशा पूर्णांक में निकालना पूर्णांक जानते हो ना जैसे 0 1 2 3 इदर प्लस में माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 इदर ऐसे संख्या चाहिए आपको समीकर ने क्या है हम यहां लिख देते हैं एक्स प्लस य बराबर 10 यह मेरा समीकर नंबर 1 है अब एक्स और वाई तुम कुछ भी मान सकते हो परन्तु ऐसा मान मानना एक्स की हर लोग की वाई तुम्हारा पूर्णांक मे आए तो मैंने माना एक्स बराबर मैंने 6 मान दिया तो यहां रखोंगा 6 की जगा एक्स की जगा मैं रख दूंगा 6 यह यह वाई 10 हो गया ठीक है तो प्लस का 6 दरा कि क्या हो जाएगा माइनस तो य का मान मुझे मिल जाएगा 4 तो पहला बिंदू पहले एक्स आता है फिर ओच गए के म Серг Selv maintenant से एक बिंदू मिला । विंदू जाएं कम से तो दुबारा मैं मानूं हो तो मैं X और y को चाहते नहीं मान सकते इस समय कडूइ को दूसरेइन पर मान सकते यहीं है कि इस नहीं मान सकते है वैं ज़रोर नहीं तुम्हाजूं नहीं हमने देखर य को 5 बान दिया मैंने यहां रखूंगा मैं ठीक है तो प्लस का 5 इदर आगे माइनस का हो गया एक्स का बान बच्चों कितना आ गया 5 तो जो क्यों हो जाएगा पहले एक साथ है एक्स हमें 5 मिला य हमने 5 माना था इस समीकरण से दो मिल गए ठीक अब हमें दूसरे से भी दो मिन्दू चाहिए यहां लिखेंगे समीकरण 2 से बढ़ लिख लेंगे समीकरण 2 क्या है ठीक माना एक्स के मान को मैंने जीरो मान दिया जीरो भी पूना गए तो यहां रखेंगे दो माइनस का 0 हो या कुछ भी 0 तो 0 ही हो दें प्लस मैनस करने हो तो 0 0 0 में वाइ जो लोग तो य रहेका वाइ का मान आगिया चार तो बिन्दू पी क्यू इसे R मान लो एक्स अपने 0 मना वाइ अपको 4 मिला फिर से पुर्णा अपने X माना तो Y मान लो Y को मैं क्या मान लेता हूँ 0 मान लेता हूँ Y को मैंने 0 मान ले यहां रखो –X प्लस 0 तो यह आगे –X बड़ाबर 4 यानिकि –क दिरा जाएगा तो X आपको –4 मिला Y अपने 0 माना था इससे भी 2 बिंदो मिल गये इससे भी आपको 2 बिंदो मिल गये कोई दिक्कत नहीं होगी अब आपको दिखाता हूँ ग्राफ में कैसे इसका हल निकालते है यह ग्राफ पेपर है ग्राफ सबके पास ग्राफ की अलग से कॉपी आती है खरीद लेना बच्चो ठीक है यह स्केल है अब मैं पैंसे बना रहा हूँ लेकिन हमेशा चितने आपको पैंजल से बनाना एक्जैम में पैंसे से बना रहा हूँ ताकि आपको डार के दिखें ठीक है इधर एक्स एक्स होता है इधर एक्स डैश ओपर वाई पॉजर्टिफ इच वाई नेगेटिव यह सब आपने क्लास नौ में बढ़ा है यह केंद्र है एक एक सेंटिमेटर को एक बोलते है एक दो इधर माइनस कि फिर उपर ब्लस में है नीचे माइनस में हैं यह सब लिखना है नहीं लिखो ज़्रटिमा और बिलेगे यहीं नमबर पहला बिंदू congressmen 1-2-3-4 यह दूसरा विन्दू गया है एकस पर पान्च जाना यह पिशनी है देखा कौन सी रेखा अमिताब जी की रेखा नहीं है ठीक है सीधी रेखा लाइन तो यह जो रेखा है इसका नाम लिख दीजिए समिगन का नाम कहा है X प्लस Y बड़ाबर 10, ठीक है यहां लिख दिया दूसरे वाले भ्याज़ों पहला बिन्दू है एकस पे जीरो जाना यकीप जाना युए पोओ अब मायनिस पे 2018 आज एपे जाना हिए ये बिन्दू हाग है इंद दोनों बिंदू कौ Mix मिला त गीजिन रेका है और ऐता है टो आख हो गजी आप तो देखो ये जो लिखा का नाम किया है? इस लिखा का नाम है गराव हनो और एह यहां पे आके मिली आ है किक्री है और जो प्रतीचीरित बेंदू हो था वह वहारो हल होता है मेला नाम तारग है तो मेला ये लिग्दियाग अब कैसे तो प्रतिश्यत तीन को में साथ है यानि एक्स आपका 3 है और वहीं आपका साथ है है यह हमने आज़ा निगाला ग्राफी विदी से त्रेक्ष लड़कों की संख्या हो जाएगी तीन और लड़की की संख्या हो जाएगी साथ आंसर कहीं पर भी डाउट दिक्कत परिशानी हो विडियो को दोबारा देखिए हो गया मोस्ट इंपॉर्डन था ये वोशन ठीक बच्छों अब आते हैं सेकेंड वाले प्रश्ण में इसके इस वाले प्रश्ण पढ़ देता हूं कि माना पहले प्रिश्ण बढ़ देद हूं कि पांच पंसिल तता साथ कलमों का मॉल्य 50 रुपिय कि साथ हैं और पांच क्लमों का मॉल्य 46 रुपिय हैं एक पैंसिल का मुल्य और एक कलम का मुल्य आथ कि जिएए ग्राफी वेदी दूरा माना एक पेंसिल का मुल्य ठीके यह अमने मान लिया कोई दिक्कत नहीं है यहाँ दुक प्रथम पांच पैंसिल और साथ कलम तो यहाँ लिखेंगे प्रथम शर्था मुसर प्रथम शर्थ में यह बोला गया है पांच पैंसिल एक टॉफी की कीमत दो रूपए है तो तीन टॉफी की कीमत की तीन छे रूपए है गुणा कर देते हो एक की कीमत x है तो 5 की कीमत क्या होगी 5x प्लस एक की कीमत y है तो 7 कलम की कीमत क्या होगी 7 वैंड दोनों का कुल क्ल मुलें कितने 50 रुपए फिर आज़ा दुटी शर्तान नुसर इसको भी ग्राफ से ही बहल करना है ठीक है धियान लगना दुटी शर्तान नुसर दुटी में यह बुला गया है साथ पेंसिल याने की साथ एक्स और पांच कलम याने की पांच वही है कि मुल्य कितना है चाल इस यह दो समीक्रण हमारे बनके रेडी हो गई अब फिर से वही दो दो बिंदू निकालने है और ग्राफ पेपर में हल करने है कि इंपोर्टन कुशन है ठीक हो गया अधक तो बिंदू निकालना है मैं यहां जाएंगे समीक्रण को एक से अब एसे प्रोश्ण में सोचना पड़ेगा और एकदम से आप को महारत हासिल नहीं होती है कुशन की प्रैक्टिस करनी होती धीरे धीरे आपके कैल्कुरिशन स्टॉंग होगी तब आएगा एकदम से नहीं आता है इना सोचना पड़ता है स्टाटिंग को करोगे तो आपको सोचना पड़ेगा कि मैं क्या रखूं कि हल करके मुझे पूर्णांखी मिले और एकदम से यह तो किसी-किसी बच्चे को यहां पाता है जिसमें भगवान की जदा अच्छी देन होती है लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आप उनसे भी आगे बढ़ जाओ है तो स्थम्ची पंढ़ें गड़ां गि में तो गड़ सकते हैं कैसे बना सकता हूं एक तो थैजिए पंध्रा न वर्टों फेट इस बनेगा कि सोचना पड़ता है मान तो क्या यहां पर इसकर तीन रख दिए तो पास्तिया पंध्रा ठीक तो ये प्लस का पंद्रा इद्रा के माइनस खाऊ जाएगा ठीक अब पंद्रा में पचास में पंद्रा गड़ाऊंगा तो 35 बजएगा और ये साथ गोड़े में था इद्रा के बट्टे माँगा तो य का माना आगया पांच तो पहला बिंदू है एकस अपने तीन माना य आपको पांच मेला एक ही बिंदू मिला न अब दो बिंदू और निकालने अब देखो कि मैं वाई को जीरो मान दूगा पांच का गुड़ा जैने पांदी पजास हो जाते हैं अब मैंने क्या किया माना वही वराबर जीरो यहां जीरो मान दूगा क्योंकि मुझे पांच एकस दिखिया था है तो किसी को भी जीरो से घुणा करते हैं जीरो हो जाता है कि तो यहां जाएगा पांच एकस पचास है John पांच गुड़ाय में इत्र के बट्टियावें आगे पांच गांच जीरो तो एक्स का मांद आगया 10 तो एक्स मुझे 10 में यह ऑर दो ही मैंने 0 माना था तो पहले समीकरण से दो बिंदो हमें आराम से मिल गए है यह यह पहला बिंदो दूसरा बिंदो कि एक्स और वाई का मान तुम कुछ भी मान सकते हो कुछ भी आपके दिल में जो आ रहा है ठीक है लेकिन वह पूर्णा खोना चाहिए और कि दूसरे समीकर में आ जाते हैं समीकर नमबर 2 से कि यहां देखिए मेरी तब्यात बहुत खराब है पर फिल्म में वीडियो बना रहा हूं और मुझे बीच बीच में खासी आ रही है बच्चों मुझे माफ करना ठीक है अगर आपको डिस्टाब हो रहा है तो यहां आजाए साथ एक्स प्लस पांच वई पराबर चैनिस ठीक ह है साथिया 21 के अब माइव का हड़ा हूँ अगर 21 एक बनाने के लिए मुझे घठाना पहलेगा यहां से कित अ लाणा पुटेगा 21 ग्रान एक लिए मुझे कम से कम पच्चिस पच्चिस गठाना पड़ेगा इसमें से न तो मैं वाई के मान मैंने क्या रखा पांच माना वाई बराबर पांच वाई के जगा पांच रख दो पच्चिस तो यहां से बचेगा एक किस यह साथ गुले में है इदर के बट्टे में साथ ती है किस और एक्स का माना गया त्यू पीक्यू आर ये बिन्दू जाएगा एश इसे आर माल दो इसे क्यों मान दो इसको रख क्यों मानना चाहिए यह क्यों है यह आ रहे है एक्स आपका तीन है वाई अपने पांच माना था ठीक है अब एक बदाओं का थोड़ी देर में मजा ही आ जाएगा देखना फिर फिर क्या करें वह यह हमने यह तो कर लिया अब अब कुछ और कर सकते हैं एक्स का मान जीरो मानों कुछ होगा नहीं वाई का मान जीरो मानों कुछ होगा नहीं और क्या करें को अब ऐन या वभण झáng शाथै क्वाटि ऑजह सब्सक्ता हुआ अ थैस साथ अ okay 55 हो तो यह चरहा ने चेए शापन बनाने के लिका करना पड़ेगा माई कामान मुझे मांना समट रखना पड़ेगा पुण सब्सक्त्राओं यह पमान मानिस की दो ले लिया प्लस की तस यहां हो गया 56 साथ गुड़े में इधर के बट्टे मांगे साथ अड़े लग अगर अगर आपको ऐसा दिख जा रहा है तो बगवान की बहुत बड़ी क्रिपा है आप पर बहुत बड़ी क्रिपा है भगवान जी के आप पर, यानि कि अगर दो उबाइनिस्ट बिंदू दोनों में दिग गए, तो वही उबाइनिस्ट बिंदू आपका हल होता है, आपको आपका आंसर यही पता चल गया है, कि X का आमान 3 होगा और Y का आमान 5, यानि कि एक पैंसिल क किमत तीन रुपे होगी और एक पैंसिल की किमत पांच रुपे है, यह आपको यहीं पर बता लग गया है, बट फॉर्मालिटी तो है न, करनी पड़ेगी, आपको ग्राफ में आंसर लाकर दिखाना पड़ेगा, तो ग्राफ तो किजनी पड़ेगी, तो बिलकुल किचेंग सब ग्राफ है, यह हमारा ग्राफ है, है न, जैसे पहले काम किया था, वैसे ही करना है, तो बड़े से बड़ा बिल्दू हमारा दस ही है, तस तक तो आई जाए जाए जाए, जाए, ठीक है, तो बड़े से बड़ा बिल्दू हमारा दस है, ठीक है, तो देखू दस आते, एक दो, तेन, चार, पांच, छैस, साथ, आट, नौ, दस आ जा रहे हैं, एक, दो, यह सब लिखना जरूरी है, यह सब नहीं लिखोगे नमबर कड़ेंगे, ठीके बच्चो, यह एकस अक्ष होता है, यह एकस डाश, उपर वाइब पॉजटिव, नीचे वाइब के वाइब नेगडिव, तो पहले बिंदू पर आ जाते हैं पहला बिंदू हमारा है xp3 yp5 xp3 आना है positive के yk5 positive के पहला बिंदू मिला यह आ गया दूसरा बिंदू है xp10 yp0 xp10 जाना है और yp0 यह न की yp0 जाना ही नहीं यह मेरा q बिंदू ठीक है अब इन दोनों बिंदू को मिलाती है मुझे क्या खीचनी है लाइं खीच दी मैंने लाइं और समीर रण क्या है बच्चो वो लिख दीजिये पहले 5x प्लस 7y बराबर 50 ठीक है यह हमने लिख लिया है अगले वाले में आजो 7x प्लस 5y बराबर 6 निस वहला है ना तो पहला बिंदू 3 कोई 5 है तो यही बिंदू 3 कोई 5 यह आपका r बिंदू हो गया और दूसरा बिंदू है x पे 8 y पे माइनस 2 x पे 8 ठीक और y पे माइनस के 2 इसी नीचे y का मान नीचे बाने इसमाँ होता है यह दो यह बिंदू मेरा है ऐश इसको और इसको मिला दिवी रिका की चलिए है दूसरा समीकन कहां उसे लिगदेते हैं दूसरा समीकन है 7x प्लस 5y तो यह हमारे किया उबनिस्ट बिंदू प्रतिशेदित बिंदू यह लिग देना प्रतिशेदित बिंदू यह हमारा है कितना 3,5 यानि कि x ब्रावर 3, y ब्रावर 5 आंसर कोई दिक्रत नहीं होगी यानि कि यह 3 रुपय का है एक पैंसिल और 5 रुपय का है एक पैंसिल यह हमें हमारा आंसर मिल जाए कुश्य निम्बर 2 क्या बोल रहा है अनुपातो एवन बट्टा एटू बीवन बट्टा बीडू और सीवन बट्टा सीटू की तुलना कर गयात कीजिए कि निम्सम्मिकरन योग मद्वार निरूपेट रेखा एक बिंद बार प्रतिछित करती है अत्वा संपाती है यह आपको बताना ठिक है तो यह जो कुश्यन है दो बखो एक्जाम में एक नंबर में यह दो अभर में हर सल अज अजाता है तब तो यह तीन पार्ट आपको है दिख रहा है एक एक करके अत्पे हम सारा पेला त्सक्राण है तो जो पहला पार्ट उस पर रगोंगे एक ट स Durr माइनिस के चार वाई प्लस के आठ बराबर जीरो दूसरा में दे रखें शाथ एक्स प्लस के छह वाई माइनिस के नौ बराबर जीरो ठीक है यह हमारा दूसरा समय कड़ है कोई दिक्कद नहीं है अब देखें बच्चो चूंकी एवन क्या हो था है एक्स का कुणच पांच प्लस के आठ ये टू एक्स के गुनच साथ बी टू शिक्स एंड सी टू अचरपद माइनस के नौ चीड़नों का आव शिद्याम रखें ठीक है उसके बाद हम क्या अगर दें एवन बट्टा एवन पांच एटू साथ फिरा जाई बीवन बट्टा बीटू माइनस के चार तो दो दो नी चार दो ती अचे यह और यह अलग दिए आपको वह लिखें गया आपर चूंकि अब इवन बट्टा एटू बराबर नहीं है बीवन बट्टा बीटू के कंडिशन आपको याद होनी चाहिए इस कंडिशन पर क्या होता है बच्चों प्रतिछेद करती हुए रिखा बनती है अधियुति हल भी कहते हैं इसको ठीक है केवल एक खल जब एक खल होता है तो क्या होता है संगत ठीक आराम से बन गया अब आजाए दूसरे बाट पर दूसरे बाट पर क्या दिया हुआ है लो एक्स फ्लस्की तीन फ्लसके बार हुआ दूसरे रख धर थारा एकस प्लसके चाह वई प्लसके चौवई्स प्लसके चौव़िस ठीक है चूंकि एवन कितना हैं नो भी कितना है वाई के लाई गनाच तीन सीवन अचर्वाथ कितना है बारा आटा साथा इतु हाँ आधार अठारा बीटो कितना है छैए शीटू कितना है चाभिस ठीक है अब आप देख पार है हो एग क्लियर नी एवन बट्टा एटो नॉव बट यह बिट्ट इस ही जिस धूद लिट है कि फिर अजयाए शीवन बट्टा से टो यह मदा से टू जागिश्ड बारा एकमबारा वारा दूने चाउविस ठीके ना यह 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 तीनों बराबर अगये टीरों किया गये बराबर तो आप के रिखेंगे चूंकि एवन बट्ट एटू बराबर है बीवन बट्ट एटू बराबर है सीवन बट्ट सेटू जब तीनों राशियं आपस पे बराबर होती है तो क्या होती है बचों संपाती रिखा और संपाती रिखा में एक रिखा के उपर दूसरी आती है अनंत हल होते हैं अनंत हल और अनंत हल होते हैं तो क्या होता है संगत ठीक है तीसरे वाले पार्ट पर आ जाते हैं अचेक्स प्लस की तीन वाई प्लस की दस बराबर जेरो यह पहला समय करना है दूसरा दे रखा टू एक्स माइनिस की वाई प्लस की नॉव बराबर जीरो ठीक बच्चों कोई दिक्कत नहीं है आदक अब देखिये हैं चूंकि एवन कितना है 6 वीवन कितना है माइनस के 3 C1 कितना है 10 princes और टू कितना है 2 वीटू कितना है माइनस के लिए को टाब虑 हो और मायनस taking हो तैक को दे कुरॉज हैं कॉरھ हैं और माइनस ठीन वाजानकर पशहान रखना हैंah और सेटू क्या है नो ठीक है अब आज जाए यह अरू पाद में इवन बट्टे टू निकालो चाहिए बट्टे दो दो ती आच्छे भीवन बट्टे बट्टे निकालो मैंस से मैंस तीन के बट्टे में एक है तो पर जो संख्या होगी वही आजाएगी यह और यह बराबर आगे बट्टे सीटू दस बट्टे नो आप देख पा रहे हैं कि यह दो बराबर है और यह बराबर नहीं है तो यह जो कंडिशन होती है किसके होती है समानतर रिखा की एक रिखा ऐसे गई दूसरी ऐसी ठीक है और इस किया कभी टच नहीं करता तो कोई हल नहीं होता इसका कोई हल नहीं और कोई हल जब नहीं है तो यह क्या होता है असंगत कि यह प्रश्ण बन गया आपका अराम से ऐसे तीसरे वाले पार्ट पर आजाओ करें अनुपादों की तुलना करके ग्यात कीजिए कि निमने का एक समीकर्ण के युग्म संगत है या संगत है संगत कब होगा जब हल होगा तो संगत होगा हल नहीं तो संगत है तीसरे के पर्स्ट पार्ट में आजाते हैं क्या दिया है हमें 3x प्लस 2y बराबर का 5 प्लस का इदरा के क्या हो जाएगा माइनस का समीकर्ण नमबर एक देखो यह जो प्लस का पांस था न यह इसको इदर ले आए एक युवार में दूसरा में दे रखे टू एक्स माइनस के 3y और जो प्लस का 7 वो इदरा के माइनस का हो जाएगा ठीक है एक्विशन को मैंने धंग से लिखना है आपको मैंने पहली बता कुछ भी उस तरफ रहेगा उसको उठा के इस तरफ लाना है ठीक है अनुपाद वाले है ऐसा करना ही पड़ेगा अब आप डारिक्ट निखालते हैं एवन बट्टा एटू एवन के तीन एटू है द बराबर होता है तो शीवन बट्टा सीटू निकालना होता है अब प्रतिछेत करती वी देखा है अना कंडिशन याद रख लो आए गहीं आएगा कोशन इस पर तो केवल एखल होता है अ हल है यहने की यह क्या होगा संगत है ठीक सrüक्ष्ण वाला आपको खुग करना है वैं है और कान रूबर कर ला भिवेprovह को किसका अंशर क्या होगा फिखे वाले का ठीक बच्छों जैसे पहला किया न हम आपको खुग करको कॉमेंट करना है तीसरा मैं कर रहा हूं सेकंड वाला मेरे तरफ से हम वो गहे ठाड़ वाले में रखा है तीन बॉट्टा दो एक्स प्लस के 7 उद्र आखे क्या हुचाएगा माइनस का प्लस के 14 इदर आखे माइनस का 14 इसको इद लिए इसको इदन लिए ठीक एवन एवन कहा है हमारे पास? 3 upon 2 और 8,2 हमारे पास कहा है? 9 upon 9 ठीक है? इसके अपर में कुछ नहीं तो 1 लिख सकता हूँ इसकी गुणा इसके साथ होती है, 3 एककम 3, और इसकी गुणा इसके साथ, 3 एककम 3, 3 दियानो, ओपर एक बचा, 3 दो नीच है, ठीक, अब आजाएं, बट्टा बेटू, बीवन क्या है, 5 बट्टे 3, और बेटू है माइनस के 10, बट्टे में कुछ नहीं, तो एक लिख सकता इसकी गुणा इसके साथ 5 एककमपात और इसकी गुणा इसकी माइनस के 10, reducing 5 दो नीच, 10, 3 दो नीच है आपने को संगत ठीक है कोई दिक्त नहीं होगी सेकेंड वाला मैंने बाचाओ न पेर हों प्टक कर टाना अम्टर अपना नाम स्कोल का नाम जरूर लिखना है उसका यह आद ओसलने जारी सह कुछे जाओ लाएं ? कि दिए है कुछ घंदे रखा है कि पांच एकस मैंनेस की तीनव एप्लस कि एया इतर खेमाइन souvent हो जाएगा दूसरा दी लखता माइनस के लगाए कि प्लस के चाहिए बाई सिधे रके क्या हो जाएंग, प्लस के लग देखओ। प्लस का 11 इदरा के माइनस का हो गया, अब माइनस के 22 इदरा के प्लस का 22 हो गया ठीक एवन बठे एटू निपालो, एवन ने 5, एड़ू है माइनस के 10, 5 एक कम 5, 5 दुनी 10 बीवन मट्ठे भी दू, माइनस के 3, 6, ठीके 3 एक कम 3, टीन दुनी 6 है कि दूनों बराबर आगे अगले वाले बातक है दूब इस यारा प्लस के बायव गैस के जटो ही हो एंच स सवाइब यह ये तंब। यह संभादी रखा होगी संपाति रेखा कि क्या होते हैं अनन्त हलोते हैं और अनन्त हल है तो क्या होगा संगत ठीक है कोई दिक्कद नहीं है आगे बढ़ जाते हैं यह भी होगा आखरी बाले में इसको गरेगी ठीक पांच्वा पार्ट हमें दे रख रहे हैं 4 by 3x plus 2y बर्वर कार्ट है प्लस कार्ट इदर आखिए क्या हो जाएगा माइनस का दूसरा माद दे रख है 2x plus की 3y plus की 12 इदर आखिए मेंस की 12 हो जाएगा हुए थिए फिर हमी क्या निकालना है इवन बट्ट्टा्यट्व एवन है चार बट्ट्ट्ट्व दीट्डू है दो इसके बट्ट्ट में कॉजिन हिनुए रहा सीट फिरना इस खार कम साथ 4 इसके गुट्ट्र इसके उनए उठर eff Athena जास तीर आघर दो मझार किया तीर ही हु कि बीवन है दो बितू है तीन यह बराबर आ गए सीन बटने सीट्विए आजाओ सीवन है मàiने सीट्व है व next के बारा माइना से माइन tietार दून्हाथerca के बारा अ यन सन्पाती रखां एक है रिकागा संगत के सेकंड वाला होमवक छोड़ा है कॉमेंट करके जरूर बदाना बच्छों इसका आंसर मुझे ठीक है अगले वाले प्रिश्ट पर आ जाते हैं चौथे नंबर बर के निम्न रहा किसमीक्रण के युग मेंसे कौन से युग म flavors सगत है यदि सगत है तो ग्राफी विदी से हल करके ग्याद कीजिए ठीक है ग्राफ से हल करके बताना अभी आपको मैंने सिखा थे नाग्राफ कैसे हल करते हैं बैसे तो समिकरन बनाय बनाय है, आपके पास, पहले बाले पार्ट पर आ जाते हैं, दिया है, पहले समिकरन क्या देया रखा है बचो, x प्लस y बराबर 5, तो प्लस का 5 इढ़र के क्या हो जाएगा, माइनस के 5, दूसरा देखा है, 2x प्लस 2y प्लस के 10, इढ़र के माइनस के 10, ठीक अब देखो X का गुलच कुछ नहीं तो 1 और इधर 2 है A1 बट्टा 2 B1 Y का गुलच कुछ नहीं तो 1 और इधर Y का गुलच कितना है 2 1 बट्टा 2 constant माइनस के 5 और यहां क्या है माइनस के 10 माइनस से माइनस कैंसल 5 एकम 5 पांदने दस तीनों बड़ाबर है चूकी A1 बट्टा A2 बड़ाबर है B1 बट्टा B2 बड़ाबर है C1 बट्टा C2 तीनों बड़ाबर है तीनों बड़ाबर होने पे क्या होते है संपाती रेखा और संपाती रेखा होने पे क्या होते है जो अब संदत है तो ग्राफित से से सब het thousand को जो कि अब संब्त है तो मैं भी श्कुंट करना पड़े गाया कि निस थो ग्राफित्त UP दो दो निकालने पड़ेंगी और अनन्था लाएगा यानिक एक ही रिखा बनेगी तो यहां देता हूं मैं समीकरण 1 से और यहां लिखता हूँ समीक्रण दो से हैं ठीक समीक्रण एक हमारे पास है तो ग्राफ खिजने के लिए तो जैसा है वैसे ही अंक वाले को इस्तरफलाना होता है यह पांच है और दूसरा वाला हमारे दे रखाए टू एक्स प्लस टू वाई बढ़ा पर दस ऐक दम आसान समीक्रन है मैंने आपको मान रखके तु कर नहीं बना प्लस बताता है बच्चों को देखो बच्चों एक्स का मान अगर आप जीरो मानों गे जेऊ कि जीरो मानते ही छुप जएगा क्योंकि जेरू प्लस वय जीरो होते हैं तो य का मना जाए दच यह trata का मना शचाक के द्धाववाट चुप गया यह है ना है दू एक्स बज़ेगा दू पंजे तस है आर येस आपको होगे सरी तो सेम टू सेम बिंदू आ गए बही अलग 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 समीकर में सेम टू सेम बिंदू आ सकते हैं उसमें कोई बड़ी बात नहीं है ठीक अब मैं आपको ग्राफ को बना के दिखात एक दो ती चार पांच जब ग्राफ ना उनो तो ऐसे बनाते है देखो ये मिर एक्स अक्षे है ये एक्स डेश वाई डेश एक दो ती चार पांच है माइनस एक माइनस दो ठीक, दूसरे बे आजाओ, वही बिंदो 0,5, यह है, आर बिंदो है, और यही मेरा एश बिंदो है, 5,0, इन दोनों बिंदो को मेरा तो भी रिखा कि जिदो गए, इसी के उपर से फिर जाएगा, एक ही रिखाएगी, ठीक है, यहने के समपाती रिखा, अनन्त हलोंगे इसके, ठीक है, अब आजाओ, इसके सेकेंड पार्ट में, सेकेंड पार्ट कैसे करेंगे, दिया है, हमीं क्या दिया रखा है बच्चो, एक्स मैनस वई वराबर आठ, ठीक है, तो एक्स मैनस वई, प्लस काड़ दर रखे मैनस हो जाएगा, दूसरा समीखणा में दे रखा है, ठीक है, तो एक्स मैनस की 3y, बराबर 16, ठीक है, तो एक्स मैनस ब्लस काड़ दर दर के, वानस काड़व, समीकर नंबर 1, समीकर नंबर 2, चुंकि, A1 बट्टा एक अटो X को अगो शुनाच ओएक अज फ्लेंड एक बट्टा ती बीवन बट्टा बीटोने गालो B1, V क्रफोच अगो इक और इधर Y क्रोनोर अगा मैनस के ती कट्ट के क्या आगया एक बट्टा ती फिरा जो C1 बट्टा सेटो मैनस के अट मैंस के सोलह मैंस मैंस के ऐंसिल आपकम आंट आप दो बराबर और यह वर भर नहीं है कुक्छ एवन ब्ट्ट है इटू बराबर है बीवन बट्ट है पिलन तो बराबर नहीं है अ ग्या हो गाये समांतर रेखा असन्य दिखाएं तो कोई हल नहीं होता हैं कोई हल नहीं होता हैं आप कोई हल नहीं यानिक या संगत असंगत है तो इसका हम ग्राफ नहीं खीचेंगे प्रश्ण में ही मना कर रखा संगत होगा तो ही ग्राफ खीचना है ठीक है तीसरे पार्ट पर आजाओ प्लस के यह अल्रेडी दे रखें आपको ऐसे तीसरा वाला देखों फोर एक्स माइनस के टूब आई है और यह दो माइनस के चार ठीक है आफ पहले तुल्ला करना के पड़ेगी है मैंना चुंकि एवन बटा एटू कितना है दो एटू है चार दो एक कम दो दोनी चार प्लस के बरावन नहीं आए बटा एटू के तो और ऑघ्र बटा इटू के तो क्या होता है प्रतिचेत करती रेखा और इसका किवल एखल होता है किवल एखल है यानि कि संगत है ठीक अगर यह संगत है बच्चो तो इसको हमें हल करना है ग्राफी विदी से तो यहां लिखेंगे समीकरण एक से यहां लिखोंगा समीकरण दूसे अगराब बनाने के लिए 2x प्लस y मैनस के छेदर कर प्लस हो जाएगा है ना दूसरा हमारे पास है 4x मैनस के 2y मैनस के 4 दर के प्लस का हो जाएगा ठंग से देखना आसान समीकरण डबब बना के हल करेंगे केल्कुलिशन जिस बच्चे की आस जिसको गुणा भाग जरो अटान आता है न उसके तो आसान है यह बहुत देखो अगर मैं x का मान 0 मान दूं तो y का मान क्या हो जाएगा अच्छे और y का मान अगर मैं 0 मान लूं तो 2x परावट 6 बच्च अगर दो तिया च्छे अगर एक्स का मान टीना जाए अगर वाई का मान अगर मैं 0 मान चलником चलोingen c ग्राफ में आपको औसर लाके दिखाना है तो इसी ग्राफ पेऊर मेंodor कर रहे हैं जो विंदू में ग्राफ बनायों लाल पैर से बनाऊंगा ठीक हैकई परविंदो कि है ? एकस पिश्यनो उबाईपर छोगा में दूसरा बिंदों कर देखेहोँ रहा श्यक्त tengo रेड़ से बना रहा हूँ है ना हमेरा नीले से कोई रिना देना नहीं है दियान रखना पहला समीकन के है हमारा 2x प्लस y बराबर च है ये पी बिन्दु है ये क्यों बिन्दु ये लिखा हुआ है फिर आजा दूसरे समीकन पे एकस जीरो है y माइनस 2 है ये एकस जीरो y हमारा माइनस कट दो ये आर बिन्दु और अगला है एकस पे 1 है y पे 0 एकस पे 1 y पे 0 y पे मतलब जाना ही नहीं है एश बिन्दु इन दोरो बिन्दों को मिलाते हुए क्या खिज देंगे रेखा तो ये समीकन का नाम लिख दीजे क्या है था 4x माइनस के 2y बराबर 4 तो ये प्रतिछेट कर रहा है यहां पर किसे बतल लगांगे ये बिन्दु कितना है एकस में कितना गया 2 और य पे कितना गया 2 तो ये है 2,2 यानिए एकस का मान कितना हैंगा 2 और य का मान भी कितना हैंगा 2 ये हमने ग्राफी विदी से इसका अंसर निकाल दिया ठीके बच्चों कोई दिक्कत नहीं होगी फूर्थ पार्ट पे आ जाते हैं चौथे नंबर बर क्या दिया हुआ है 2 एकस माइनिस की 2 वही माइनिस 2 बराबर 0 दूसरा पार्ट है 4 एकस माइनिस की 4 वही माइनिस 5 बराबर 0 ठीक अब आम यहां से देखिए एवन बट्टाईटू कितना है A1 दो A2 4 दो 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 निचार फिर देखिए B1 बट्टाई B2 कितना है माइनिस के 2 माइनिस के 4 चिनों का ध्यान रखना है दो 1 2 24 फिर C1 22 do minus के दो 3 minus 5 minus & Las cancel 2 5 डीक आप दिखेंगे कि स्टार्टिंग के दो बराबर है परण्तु इस कि बराबर नहीं है है न तो उम दिखेंगे चुंकी aring a1 बट्टा ए टू बराबर है ब1 बट्टा 평र्नाब्र नहीं है C2 थिकक्षी कंड़िशन होती है स'. समांते देखा की और समांते रिखा हैं तो कोई हल नहीं होता है मैं लोग अब कोई हल नहीं या निये कहा है आसंगत और असंगत है तो ग्राफ खिचनी आहिए मना किया गया है मैं ठीक है यह प्रश्ण आपका आराम से बन गया अगले प्रिश्ण में पांच में ये दो नंबर में कुशिन काफी बार पुछा जाता है बोर्ड एक्जाम में एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई न चौड़ाई से चारा दिखे तो चौड़ाई को मानना पड़ेगा क्योंकि चौड़ाई पर निर्भर कर रही है लंबाई जिस पर निर्भर करती है उसी को मानना होता है इसका अर्ध परिमाप 36 है बाग की विमाई याने की लंबाई और चौड़ाई ग्याद करनी है ठीक है आयत क्या होता है आयत आमने सामनीक भूजाए बराबर होती है प्रतिक को नभ्यंज का होता है आयत में यह मेरा लंबाई है और यह मेरा चौड़ाई है ठीक तो मैं मान लेता हूं माना चौड़ाई एक्स इसलिए लंबाई क्या हो जाएगी लंबाई चोड़ाई से चार दिखें ठीके चोड़ाई में चार जोड़ दिया प्रश्णा अनुसार आयत का अर्ध परिमाप ठीके कितना दे रखाया प्रश्ण में वो दे रखाया में 36 ठीक अर्ध परिमाप का शूद्र क्या होता है लंबाई प्लस चोड़ाई तो लंबाई हमारे पाद से एक्स प्लस चार चोड़ाई है एक्स एक्स और एक्स दो एक्स प्लस के चार इदर के माइनस हो जाएगा तो बचे का 32 एक्स का मान आ गया 16 ठीक तो एक्स मतलब चोड़ाई चोड़ाई मेरी आ गई 16 मेंटर इसलिए लंबाई एक्स प्लस चार है तो एक्स का मान रख दो 16 जैसे की प्रतिछेद हो समानतर हो इन कर्डिशन को संतुष्ट करें यह आपसे बोला गया है ठीक है मैं आपको ट्रिक के साथ समझाऊंगा एक तो आपको दे रखाए और यह आपको बदानी है आंसर में यह हमें दिया हुआ है क्या दे रखा है 2x प्लस 3y माइनस के 8 बराबर 0 यह आपके पास a1 कितना फिक्स हो गया 2 b1 हो गया 3 और c1 हो गया माइनस के 8 यह प्रश्ण में दे रखा है पहले वाले पार्ट में आपको चाहिए क्या प्रतिछेद करती देखा प्रतिछेद करती देखा उसके कंडिशन क्या होती है प्रतिछेद करती देखा की a1 बट्टा a2 बराबर ना हो b1 बट्टा b2 के यह कंडिशन होनी चाहिए तो देखिए आंसर कैसे बनाऊगे आप ट्रिक के साथ आंसर क्या होगा आपको जब भी ऐसा देखा कुशन भूले ना आपको चेंज कर देना इसको एवर्ट मानलो और इसको po to the total person do simple और जो पहले उसको पार में लगदो है और इंदर आपकी और और लिए नें चिशजन को डो जब ये कुछ और लिग दो है सिए और टे अध्लाश बदली कर देना इसकी ऑर इसकी ये खहिंसर को आपको क्या करना सेकेंट वाला है सेकेंड वाला इसके अंगिनत आशर से उनमें से एक है इसका अंसर औररेक आनइए दी saga RNOB है तो समानतर टर्क्रा यहां मेरे पास समानतर एंटर को ट्रिक क्या होता है आपको आंसर बदाना है तो इसको इमें ट्रिक बताता हूं समांतर के ट्रिक क्या होता है कि कोई संख्या सोचो एक नहीं कुछ और सोचना और पहले दोनों में गुणा करना है आपको पहले दोनों में गुणा करना है और तीसरा वाला कुछ अपने मन से मान लो जैसे मैं तीन सोच लिया तो गुणा करो तीन दुनी चेक्स प्लस चिन्न है तीन तिया नौ एक ऐसी संग्या सूचनी हो दोनों में गुणा गर देंगी है और अपने मन से इसको कुछ भी मान लो कुछ डिफरेंट मान ले जैसे 25 मान लिया प्लस के यह आगे आंसर ठीक है ट्रिक ध्यान से सुनते रहना तीसरा कंडिशन हमें दे रखा है क्या संपाती रेखा यह तो बहुत असान है संपाती रेखा के लिए ट्रिक बताऊंगा कंडिशन क्या होती है संपाती की का कि A1 बिटा A2 B1 बिटा B2 और C1 बिटा C2 बरापर हो इसके लिए किया है न fantasy आंसर क्या हो जाएगा अपने मंसे संपात तीनों में गुणा कर थो तीनों में तो यह टिप्स के साथ मैं बता रहा हूं ठीक है यह कुशन भी आपका आराम से बन गया अब आते हैं आखरी प्रश्ण में जो कि इसका ग्राफ कीजिए एक्स अक्ष और इन रेखाओं से बने तिर्भुज के शीर्षों के निर्दशांग भी ग्याद कीजिए और तिर्भुजाकार पटल को चांगित कीजिए कर देना है ठीक है बहुत ही असान सा प्रश्ण है कि दिया है कि दो समिक्रण दे रखें ग्राफ किछना उसी सब से लिख देंगे एक्स माइनस वाई यह जो प्लस का वन है बच्चों इधर आके क्या हो जाएगा माइनस के अजय को पहला समिक्रण दूसरा दे रखें तीन एक्स माइनस के बारा इधर आके क्या हो जाएगा मैंस के बारा एंधर क्या हो गया समीक्रण जब आसान होता है तो मैंने क्या बोला बच्चों डब्बा बना कि विद्धू निकालो राफ खीचना है ना तो डबा बनाता है क्योंकि यह जान है तो मदबना की करेंगे हम उ radigan देखो एक्स का मान जीरो मानो चुप गया मैनस इधर भी मैनल मैनस सा युद्धा एक का हुआ का मान जीरो म्मानो एक्स को मान किया जाएगा मनस का युद्धा से हे एक क्यों दू है ठीक है? कोई दिक्करत नहीं, इसमें आजब X का मान 0 बानो, तो ये छुप गया, दो Y बराबर 12 बचे़े बानो, दो चंग 12, अब Y का मान 0, ये छुप गया, तीन चक्के बारा, ये R बिंदो, ये S बिंदो, ठीक है? अब हमें इन बिंदो को graph paper में खीचना है, तो ये मैंने लिए ग्राफ नया ठीक है यह है यह हमारा एक्सक्ष और यह ओपर वाई नीच वाई डश यह केंद्र वन टू थ्री फोर फाइफ सिक्स ट्री मानिस्टपक courtesy मानिसटर स्ब m Listening to click यह पी सामरा क्या है एक्सपेज्रोव वुए यह पェला स्टर माइनस के वाई सिरो एदर की इंदाने मैंनेतर का तो इंद दोनों बिंud fear को मिला तुओ यह एक हीच नहीं रहा इन देखो कि इज़े हमने समीकर्ण लग दीजिए समीकर्ण क्या है x-y बनबर एक इस बिन्दू का निदेशन क्या है माइनस के 1,0 ठीक है ना प्रापर वे में दूसरा बिन्दू क्या है x0y6 x0y6 प्लस क्या यह बिन्दू है आर यह 0,6 और एक्स पे चार जाना है और य पे जीरो एक्स पे चार य पे जाना ही नहीं है यह एक्स बिंदों है इन दोनों बिंदों को मिलाती हुए क्या खीज़ दो रेखा इसको और इसको खीज़ दी आपने समीकण का नाम भी लिख दीजिए ठीक है तो इसने यहां पर कट किया यह बिंदों आपको निकालना है इस बिंदों का नाम में टी बोल देता हूं कैसे निगलेगा देखा किचो एक्स पे कितना गया दो और य पे कितना गया एक दो टी ठीक है तो हमें क्या क्या पूछा है घड़ा तिरे बोच कर शीर्ष बताना है तिरे बोच क्यूट है क्योव टिह को एश क्येंद शीर्ष शीर्ष बताना है एक तो की यह हैं तिसके देशांग हमारे पास है माइनस 1,0 फिर T, T हमारा प्रतिछित बिंदु था, X पे 2, Y पे 3, और ये S, ये क्या है, 4,0, ये पहला आंसर था, ये निकालने के लिए बोला गया था, तिर्बुज का शिर्च क्या होगा, साथे साथ ये बोला गया है, कि X अक्ष दोरा जो तिर्बुज बना है, उसको छायंकित के होगे, इस तरीके से प्रश्णावली पूरी समाप्त हो गई, वीडियो कैसी लगी कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं, उस वीडियो को हर जगा शेयर करें, सब कुछ मैंने बढ़ा रखा है, पूरी प्रेलिस्ट की लिंक्स मिल जाएगी डिस्क्रिप्रिप्शन पे, जाह